दोस्तों, अगर आप 2024 बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं तो उससे पहले इस वीडियो को देख लीजिए, because ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपका भी सपना है कि मैं भी टॉप करूं या तो मैं भी अच्छे नंबर से पास करूं, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। ऐसा वीडियो कहीं नहीं मिलेंगे। आज हम यहाँ पे स्टेप वाइज स्टेप सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैं जैसा जैसा बताऊँगा बस आपको वैसे करना है, कुछ नहीं है, वेरी ईजी है। आज मैं इस वीडियो में बताऊँगा अगस्त से पढ़कर क्या 95% आ सकते हैं, तो बिल्कुल भाई 100% आ सकते हैं। Topper भी अभी कुछ नहीं पढ़े होंगे, मुझे पता है, ठीक है। जो Topper बनने वाले हैं वो भी कुछ नहीं पढ़े होंगे और अगस्त से ही पढ़ाई शुरू करेंगे, तो उसमें और आप में कोई फर्क नहीं है अभी, ठीक है। अगर आपका मार्च चला गया, मार्च में कुछ नहीं पढ़े हैं तो नो टेंशन, आपको टेंशन नहीं लेना। अप्रैल चला गया, अप्रैल में भी कुछ नहीं पढ़ पाए तो नो टेंशन। मई चला गया आपका, मई में भी कुछ नहीं पढ़ पाए तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका जून चला गया, जून में भी कुछ नहीं पढ़ पाए, कुछ नहीं पढ़ पाए भाई तो कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। जुलाई भी चला गया तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा अगस्त से पढ़कर आपको 95% कैसे लाना है, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। अगर आप टेंथ के स्टूडेंट हैं या फिर ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है, ऐसा वीडियो कहीं नहीं मिलेंगे, है ना। देखिए, मौका सबको मिलता है, ठीक है, और आपको भी मौका मिला है, इसलिए इस मौके को छोड़ना नहीं है, मौका का फायदा उठाना है। क्योंकि जो टॉप करने वाले हैं वो भी अगस्त से ही पढ़ेंगे, वो भी अभी तक कुछ नहीं पढ़े होंगे, मुझे पता है। और वो Topper कोई नहीं बल्कि आप खुद हैं, आपको मौका मिला है तो ये मौका का लाभ कैसे उठाना इस वीडियो में मैं बताऊंगा, ठीक है। वीडियो आपको शुरू से लेके एंड तक देखना है, इस वीडियो को लास्ट तक बस एक बार देख लेना है, ज़्यादा नहीं 5 मिनट, ठीक है। 5 मिनट की वीडियो ये आपको जो है ना 95% मार्क्स दिलाएंगे दोस्तों, आपको यकीन नहीं होते होंगे। हो सकते हैं 5 मिनट से थोड़ा ज़्यादा हो जाए वीडियो, लेकिन आप वीडियो पे बने रहिएगा, 95% मार्क्स आपका आएंगे ही आएंगे। आगे क्या है, आगे है देखिए Topper क्या करते हैं और कैसे बनते हैं। लाइक Topper से मैंने बात की, जो प्रीवियस एग्जाम के जो टॉप बन चुके हैं, Topper रह चुके हैं, उनसे मैंने बात की, तो Topper क्या करते हैं और कैसे बन जाते हैं Topper, और आपको क्या करना है, कैसे बनेंगे, तो आपको वही करना जो Topper करते हैं और कैसे क्या करते हैं वो इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए Topper जो है इस बार 2024 का आप खुद बनेंगे, जी हाँ आप खुद बनेंगे, आपको यकीन नहीं होते होंगे। ज़्यादा नहीं, कुछ नहीं करना, ठीक है, जैसे मैं बताऊंगा वैसे करना। देखिए Topper जो होते हैं, लाइक जो टॉप करते हैं, उसके पास सेम बुक होते हैं जो कि आपके पास बुक है, हाँ, जो कि आपके पास किताब रहता है उसके पास भी वही किताब रहता है भैया, कॉपी भी वही रहता है, सेम कॉपी रहता है, टीचर भी वही रहता है, सेम टीचर रहता है, रहता है कि नहीं बताओ, सेम टीचर रहता है भैया। उसके पास भी दो हाथ होते हैं तो आप दो पैर होते हैं, और आपके पास भी दो हाथ दो पैर हैं, हैं कि नहीं। तो सब कुछ सेम टू सेम है। क्वेश्चन पेपर जो एग्जाम में आते हैं वो भी सेम टू सेम ही हैं, तो कहाँ कुछ अंतर है बताओ, आप में और Topper में कुछ नहीं है, वो Topper आप हैं, है ना।
Topper आपको कैसे बनना है और टॉपर क्या करता है। टॉपर जो होते हैं वो लाइक डेली कंसिस्टेंसी मेहनत करते रहते हैं। अब आप कहेंगे तो सर हम क्या करें, हाँ आप कहेंगे तो सर हम क्या करें, हमेशा बुक लेके बैठे रहें, खेलना घूमना एकदम बंद कर दें सब कुछ। तो मैं बता दूं भाई नहीं, आपको हमेशा बुक लेके नहीं बैठना है और खेलना घूमना एकदम बंद नहीं करना है, है ना। देखिए आज की कड़वी सच्चाई क्या है मैं बताने जा रहा हूँ। बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि 8 से 10 घंटा या कोई कोई तो 12 से 16 घंटा एकदम लगे रहते हैं, लगे रहते हैं भाई, हमेशा पढ़ते रहते हैं, हमेशा पढ़ते रहते हैं और एग्जाम में कितना आता है स्कोर, 70 से 80% ही रह जाता है, वो टॉप नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि वो स्मार्ट वर्क नहीं करता है। बट आपको स्मार्ट वर्क करना है। स्मार्ट वर्क में क्या है कि आपको 3 से 4 घंटा ही पढ़ना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। लेकिन ये जो 3 से 4 घंटा की पढ़ाई होनी चाहिए ये भाई कंसंट्रेट के साथ होनी चाहिए, मतलब ध्यान से होनी चाहिए, एकदम अच्छे से फोकस के साथ होना चाहिए, ध्यान केंद्र करके होनी चाहिए, ठीक है। आपको खेलना भी है, घूमना भी है, सब कुछ करना और 95% लाना भी है और आ जाएंगे ऐसे में। अभी आपको हम बहुत कुछ बताने जा रहे हैं। आगे है यहाँ पे देखिए बहुत से स्टूडेंट ना कमजोर होते हैं और कुछ स्टूडेंट क्या होता है भाई स्ट्रांग होता है, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका कोई सब्जेक्ट में जो कि कमजोर होते हैं, है ना, और स्ट्रांग होते हैं। जैसे मान लो कि कोई स्टूडेंट ना हिंदी में स्ट्रांग है तो कोई इंग्लिश में है, या तो कोई हिंदी इंग्लिश दोनों में स्ट्रांग है, है ना। और या तो कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसका फिजिक्स मैथ साइंस ये सब जो भी है उसको समझ नहीं आता, वो उस सब्जेक्ट में कमज़ोर हैं। तो कैसे क्या करना है, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है आपको हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं जो सब्जेक्ट आपका स्ट्रांग है उस पर भी टाइम देना है, लेकिन जो आपका वीक है ना, जो भी सब्जेक्ट लाइक आपका हो, जो भी सब्जेक्ट हो जो आपका कमज़ोर है वीक है, उस पर ना थोड़ा ज़्यादा टाइम देना है और रोज़ के टाइम देना है, डेली के टाइम देना है। ट्रस्ट में वो भी बैलेंस हो जाएंगे, स्ट्रांग हो जाएंगे, है ना। इंपॉर्टेंट बातें क्या है भाई, देखिए आपका ज़्यादा हम टाइम नहीं ले रहे हैं। आपको क्या पढ़ना है, आपको एनसीईआरटी बुक पढ़ना है, जी हाँ एनसीईआरटी पढ़ना है और 5 ईयर के प्रीवियस पेपर पढ़ना है। I mean question bank आपको आज से 5 ईयर तक का पहले प्रीवियस ईयर तक का आपको पढ़ना है। टॉपर भी यही करते हैं, 95% जो मार्क्स लाते हैं, लाइक उनसे मैंने बात की, ठीक है, तो वो भी एनसीईआरटी पढ़ते हैं और प्रीवियस ईयर 5 ईयर पहले की प्रीवियस ईयर पढ़ाई करते हैं, है ना। देखिए टॉपर क्या करते हैं, ज़्यादा स्कूल में टाइम नहीं देते हैं और ज़्यादा कोचिंग में भी टाइम नहीं देते हैं। बहुत से स्टूडेंट को मैंने ऐसे देखा है जो कि 3 कोचिंग 4 कोचिंग पढ़ते रहता है, तो वो महामूर्ख है। उतना आपको टाइम नहीं देना है कोचिंग में और ना ही स्कूल में उतना टाइम देना है। 3 से 4 घंटा बहुत हो गया है ना। देखिए आपको सेल्फ स्टडी करना है, 100% आपको सेल्फ स्टडी पे ध्यान देना है। आप जितना सेल्फ स्टडी करेंगे उतने ही ज़्यादा आप नंबर लाएंगे, मार्क्स स्कोर करेंगे, इसलिए आपको सेल्फ स्टडी पे ध्यान देना है। कोचिंग कम हो तो ही अच्छा है, ठीक है, ज़्यादा 3-4 कोचिंग बहुत हो गया, मैक्सिमम 2 कोचिंग हो चलो ठीक है, लेकिन आपको सेल्फ स्टडी करना है। देखिए आगे क्या है, मैं आपको ज़्यादा हार्ड नहीं दे रहा हूँ, बहुत वेरी इजी बता रहा हूँ। देखिए आपको क्या करना है, आपको ना डेली का टारगेट सेट करना है। जी हाँ, डेली का आपको टारगेट सेट करना है। कैसे क्या करना है, देखिए आपको पहले ना सबसे पहले पढ़ने वाला दोस्त बनाना है, ठीक है, और नहीं तो नहीं बनाना है। और दोस्त नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर दोस्त बनाना है तो पढ़ने वाला बनाना है, नहीं तो नहीं बनाना है, है ना। आपको देखिए क्या करना है, सब कुछ बता रहा हूँ। बुक खोल के ना ये नहीं करना, ऐसा नहीं किताब खोल लिया और यहाँ पे फेसबुक हम मोबाइल में चला रहे हैं, इंस्टा पे लग गए हैं, व्हाट्सअप ग्राम पे चैटिंग कर रहे हैं और यहाँ पे हाथ में किताब खोल लिए हैं मोबाइल लेके, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना। लाइक बहुत से स्टूडेंट ऐसे ही कर रहा है, किताब खोल लेता है, रख लेता है पास में और मोबाइल चला रहा होता है, तो ऐसा आपको नहीं करना है, ठीक है, ये आपको नहीं करना। और हाँ, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, कॉपी में आप खुद लिख लिख कर जो है ना प्रैक्टिस करेंगे। बहुत स्टूडेंट प्रैक्टिस नहीं करते हैं, पढ़ाई कर लेते हैं, उसको लगता है हाँ चलो ठीक है सब कुछ, नहीं, प्रैक्टिस आपको करते रहना है। जो भी पढ़ेंगे, जो भी याद करेंगे वो लिख लिख के प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अच्छा, टॉपर से मैंने बात की तो उन्होंने ये भी बताया कि मैं ना सिलेबस दो बार रिवीजन करता हूँ। जी हाँ, सिलेबस वो दो बार कंप्लीट करता है, रिवीजन करता है, तो आपको भी रिवीजन करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको ना पाँच ईयर प्रीवियस पेपर जो है उसको पढ़ना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को पढ़ना है, मॉडल पेपर पढ़ना है जो कि एग्जाम्स के अंतिम एक महीना बचे आता है, अंतिम महीने में, ठीक है। हाँ, तब आपका पंचानवे परसेंट पक्का आ जाएंगे, मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है। मैं जितना बताया हूँ आप उतना कीजिए। लास्ट देखिए क्या है, बस हो गया, हो गया। टॉप करना है तो आपको ये बातें इंपॉर्टेंट रखना ही रखना है मन में और इसको फॉलो करना है। आपको फार्मूला ना अभी से याद करना है, अब चाहे वो फार्मूला मैथ का हो या फिजिक्स का हो या केमिस्ट्री का हो, है ना। आपको टेस्ट एग्जाम देना है। अगर कोचिंग क्लास में टेस्ट नहीं होते हैं तो आपको मॉडल पेपर या क्वेश्चन बैंक ले लेना है घर में और देखना है हम तीन से ढाई घंटा में कितने क्वेश्चन कवर कर पा रहे हैं। आपको टेस्ट देना है, प्रैक्टिस करना है, रिवीजन तो करना ही करना है। रिवीजन नहीं करते हैं आप बहुत बड़ी गलती करते हैं, ठीक है। अगर आप वीडियो में बताए गए सारे चीज़ों को फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट मैं लेता हूं गारंटी भैया, अगस्त से लगातार आप ऐसे अगर करते हैं, रोज करते हैं अगस्त से, तो ट्रस्ट में आपका पंचानवे परसेंट से प्लस आएंगे। ऐसा नहीं आपको करना कि पाँच दिन छः दिन किए और फिर नहीं हो पाए हैं, नहीं, आपको आज से रोज फॉलो करना है एग्जाम तक।